नमस्कार दोस्तों, मैं भाविनी मिश्रा अपने चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि जो bayakithali या सुहाग की थाली जिसको बोलते हैं, उसमें हम क्या-क्या सामान रखते हैं, कौन सी पांच चीज़ें ज़रूरी है, ज़रूर रखना चाहिए और उससे जुड़े सभी सवालों के जवाब मैं दूंगी कि bayakithali किसे देनी है, कैसे पूजा करना है, bayakithali का पूजा में कैसे शामिल करना है, ये सारी बातें शेयर करूंगी। तो सबसे पहले साड़ी, bayakithali में साड़ी रखना चाहिए। तो इस तरह से वैसे तो bayakithali सास को दी जाती है, अगर आप सास को नहीं दे पा रहे, आपके सास नहीं है, तो आप जेठानी, चाची को भी आप दे सकते हैं घर में। तो इस तरह से देखिए बिछिया, तो चांदी का कोई एक सिक्का या चांदी की बिछिया अगर आप रखें तो बहुत ही शुभ माना जाता है bayakithali में। दक्षिणा ज़रूर रखें, जो भी आपकी इच्छा हो, हज़ार पाँच सौ जो भी दक्षिणा आप दे सकना चाहते हैं वो bayakithali में ज़रूर रखें। उसके बाद श्रृंगार का सामान होता है। श्रृंगार के सामान में भी पांच चीज़ें आप ज़रूर रखें: चूड़ी, मेहंदी, सिंदूर, बिंदी। और देखिए पीले रंग का सिंदूर हमारे यहाँ दिया जाता है, तो पीले रंग का सिंदूर ज़रूर रखिए। और उसके साथ आप जो है बिछिया अगर आप दे पाएँ तो bayakithali में तो वो बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। और उसके अलावा आप कोई भी श्रृंगार का सामान आप रख सकते हैं, जैसे पाउडर हो गया, लिपस्टिक हो गया, नेल पॉलिश हो गया, काजल हो गया, आलता भी, महावर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, सुहाग का सामान माना जाता है, तो महावर भी ज़रूर शामिल करें। शीशा, कंघी, जो भी चीज़ें होती हैं ये सारी bayakithali में दी जाती हैं। ये आपकी इच्छा पे है, सामर्थ्य पे है, आप क्या-क्या इसमें दे सकते हैं। उसके अलावा नारियल बहुत शुभ माना जाता है, तो जब भी आप किसी सुहागन महिला को दे तो उसमें नारियल ज़रूर आप रखें bayakithali में। फल फूल रखें, आपकी जो इच्छा है। ड्राई फ्रूट्स को ज़रूर शामिल करें। ड्राई फ्रूट्स में अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो आप खाली बादाम भी दे सकते हैं या पंचमेवा आप शामिल कर सकते हैं, थोड़ा सा ही, लेकिन bayakithali में ज़रूर रखें। और मीठा, जो मिठाई ज़रूर दें, इससे ऐसा माना जाता है कि सास बहू के बीच में मिठास बनी रहती है। तो बहुत सी जगह चीनी के करवे में मेवे भर के भी दिए जाते हैं। तो ये है पूरे bayakithali का सामान: साड़ी, श्रृंगार का सामान, फल फूल, मेवे, नारियल, मिठाई, दक्षिणा, ये सारी चीज़ें bayakithali में ज़रूर शामिल करें। अब मैं आपको बताती हूँ bayakithali पूजा कैसे करनी है। तो जो पूजा स्थल पे आप जब पूजा करते हैं तो पूजा करने के बाद bayakithali को भी माँ को, करवा चौथ माता को, माँ पार्वती को आपको इस तरह से छुआ देना होता है। उसके बाद पूजा समाप्त होने के बाद, पारण करने के बाद ये bayakithali सास को दी जाती है, या फिर आप चाची, देवरानी या किसी सुहागिन महिला को ये bayakithali आप दे सकते हैं।
बहुत से लोगों ने पूछा है कि जिनकी सास नहीं है वो किसको दे, तो जैसा मैंने बताया किसी भी सुहागिन महिला को आप दे सकते हैं। तो बहुत से लोगों ने पूछा है कि जिनके ससुर जी नहीं है तो सास को हम सुहाग का सामान कैसे दें। तो देखिए, बायना आप सास के लिए भी निकालें, ज़रूर निकालें। आप कुछ पैसा या अमाउंट दे दें या उनके लिए कपड़े खरीद के दे दें, लेकिन जी जो सुहाग की थाली है वो आप किसी सुहागिन महिला के लिए आप उनको दे सकते हैं। और पूजा के बाद आप अपनी सासू माँ से आशीर्वाद ज़रूर लें, उन्हें दक्षिणा में आप कुछ पैसे दे दें, हज़ार दो हज़ार जो भी आपकी इच्छा है, या आप उनके लिए साड़ी भी ला के दे सकते हैं। लेकिन जो पूरी सुहाग का सामान है वो आप किसी सुहागिन महिला को आप ज़रूर दीजिएगा। तो ये थी बायना से रिलेटेड आपकी सारी जानकारी। उसके अलावा जो माँ माँ को आप श्रृंगार का सामान चढ़ाते हैं वो भी आप किसी सुहागिन महिला को या पंडित जी को दान दिया जाता है। तो इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन हो bayakithali से जुड़े हुए तो आप ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर तुरंत आंसर देने की कोशिश करूँगी। और आप सभी को करवा चौथ व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के बीच ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।